आइए अब हम वर्षा जल संचयन यानी रूफटॉप रेन वाटर हार्वेस्टिंग के बारे में और जानते हैं। तो एक बहुत ही आसान सा सवाल है, पानी कहाँ से आता है? हमारे पास पानी के तीन मुख्य स्रोत हैं। एक, वर्षा। इस प्रकार प्रकृति हम सभी के लिए भूमि पर ताज़ा पानी लाती है। दूसरा, सतह पर प्राकृतिक स्रोत जैसे नदियाँ, तालाब, झीलें और भूमिगत प्राकृतिक स्रोत जिन्हें हम भूजल कहते हैं। पानी, बारिश का पानी इन स्रोतों में प्रवाहित होता है ताकि हर बरसात के मौसम में इनकी पूर्ति हो सके। कृत्रिम स्रोत जैसे वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट या डिसैलिनेशन प्लांट। अब जल चक्र के बारे में तो आप सभी जानते हैं। सूर्य की गर्मी के कारण महासागरों से पानी वाष्पित हो जाता है और जल वाष्प के रूप में ऊपर उठता है। यह जल वाष्प ठंडी हो जाती है क्योंकि यह ऊपर उठती है और बादल बन जाती है। ये बादल जमीन पर आते हैं और जब ये और ठंडे होते हैं तो बारिश देते हैं। यह संक्षेप में जल चक्र है जो हमें हर बरसात के मौसम में ताज़ा पानी देता है। इसी पर मानव सहित सभी जीव आश्रित है। जबकि प्रकृति पानी का एक समृद्ध स्रोत है, लेकिन हमारे शहरों में पानी और अपव्यय के व्यापक उपयोग ने पानी के कई मुद्दों और संकटों को जन्म दिया है। हम जिन शहरी समस्या का सामना कर रहे हैं उसमें से एक यह है, जैसे कि अहमदाबाद शहर के मामले में, जबकि पानी का मूल स्रोत साबरमती नदी और भूजल था, लेकिन अब जनसंख्या में वृद्धि और मांग में वृद्धि के कारण हम नर्मदा नदी के पानी का उपयोग कर रहे हैं। दूसरा, पानी के खतरनाक समस्या में से एक प्रदूषण भी है। यह मानव और औद्योगिक कचरे को नदियों और झीलों सहित जलाशयों में बहाते हैं, पानी को जहरीला और हानिकारक बनाते हैं। और भूमि और भूजल के अत्यधिक उपयोग से अब सतही और भूजल संसाधनों का स्तर नीचे जा रहा है, घट रहा है। आप ऊपर के चित्र में देख सकते हैं कि लोग रेगिस्तान इलाके में पानी पाने के लिए कितना संघर्ष कर रहे हैं। गर्मियों में ग्रामीण क्षेत्रों में पानी की कमी होने लगी है। बड़े शहरों में शहरी विकास की तीव्र गति के कारण झीलों, तालाब और जलाशयों पर अतिक्रमण किया जा रहा है, जैसे कि आप इन सभी चित्रों में देख सकते हैं। यह नागरिकों के लिए उपलब्ध ताज़ा पानी को कम कर रहा है।
साथ ही आपने यह भी अनुभव किया होगा कि जब पानी की कमी होती है, जैसे गर्मियों में, हमें सरकारी या निजी टैंकरों पर निर्भर रहना पड़ता है और कई बार आपको पानी के लिए भुगतान करना पड़ता है। तो वर्तमान समय में हमारे पास जो समस्याएँ हैं, मुद्दे हैं, उन्हें समझने के बाद क्या आपको कोई संदेह है कि रूफटॉप रेन वाटर हार्वेस्टिंग बहुत महत्वपूर्ण है और हम सभी को आरआरडब्ल्यूएच को लागू करना चाहिए? संक्षेप में, जैसे कि चित्र में बताया गया है, हमें वर्षा जल को एकत्र करना चाहिए, इसे छानना चाहिए और इसे अपने उपयोग के लिए संग्रहित करना चाहिए। धन्यवाद।